हिमाचल के चला कांगडा के जौला मुखी विधान सबा क्षित्र के अंत्रकत गाम पंचायद गुमर के गरीब कुलदीब कुमार इन दिनों सोशल मीडिया पर खूप सुर्खियां बटो रहे हैं बज़ा है सोशल मीडिया पर गाए बेचकर बच्चों की बढ़ाई के लिए स्मार्ट फोड खरीदनी की वाइरल खबर जब की हकीकत में कुलदीब कुमार के पास दो गाए दो भैस दो कटियां एक भैसा यानि कुल साथ पशू हैं साथ पशू का मालिक कुलदीब दूद बे साथ में ज्यादा पसू बांदने का उसके पास कोई भी प्रापधान नहीं है कुलदीब अपने बच्चों को प्राइबिट स्कूल की महंगी किताबे और शिक्षा दिला रहा है जबकि उसके घर के नजदेक सरकारे स्कूल में निशुल्क शिक्षा सरकार दे रही है निश चोशल मीडिया पर बाइरल हुई तो स्तानी प्रशासन ने उसकी जरूरी मदद के लिए घर का दोरा किया साथ ही छे हजार की गाए बेसकर छे हजार का मुबाइल बच्चों की ऑनलाइन बढ़ाई के लिए खरीदा उस मुबाइल के बारे में जानकाली जुटाई ग प्लाइ महीने में 6,000 रुपाइक में बेची थी जांच में ये भी पाय गया कि कुलदीप कुमार का नामस्थानी पंचायत ने परधानमंत्री अवास योजना में उसे नए मकान के निर्मान के लिए नामित क्या गया है जे मकान डाल दिये जाए। अच्छा गा देने बास थी बो ले है तुह का बोले हमानों WA मेरे पास दो गाई हैं इसलिए मुझे गाई कि तनी जोर निम है आपके कितने पत्चे हैं जी मारे दो बत्चे कि स्कुल में पड़ते हैं एलाएन सकूल का बाद में जो परसासन प्रसिदार महदे और Sडेम के अदेशाद रानुसार सुपिदेंट साथ यहां पे आए हुए थे तो बहां से परसासन के अदेश थे कि इसको आदमी को गाये जो गापिस दिलाई दाई जाए तो इसने बिलकुल ही साफ मना कर दिया कि मैं गाये नहीं रख सकता हूँ परसासन ने हर प्रयास किया पर इसने बिलकुल ही मना कर दिया और इसके पास पहले से ही बहुत सारे पसू है और इसके पास बादने के लिए बैसे भी जगह नहीं है और इनका पुस्तैनी जो पराणा मुकान है इसके दो कमरे हैं एक में इस जिलाकांगला उपयक राकेश प्रजापती ने जब इस बारे बात की तो उन्होंने बताया कि जो भी कबर चलाई जा रही है बे तत्यों से बहुत दूर है। गाय छे हजार में बेची गई है गाय कभी भी छे हजार में नहीं बलकी 25 से 30 हजार के बीच उसकी कीमत होती है। जो मीडिया और सोचल मीडिया में खबर दिखाई जा रही है बतत्यों से को सदूर है। देखें जो खबर चलाई जा रही है वो फैक्ट से बहुत दूर है और ये इस परिवार को हमारे एजियों साब भी जाकर देख चुके हैं तैसलार साब भी जाकर देख चुके हैं। जो परिवार है अपने मर्जी से जहां पर रह रह रहा है और दूसरी बार जहां तक मुवाइल खरीदने की बात है ये मुवाइल ऑन रिकॉर्ड अपरेल महिने में खरीदा गया है। गया कभी 6000 की नहीं बिखती है और आमोमन जो दाम होता है गया का 30,000 या उससे उपर होता है तो गया को बेचने की पीछे मंचा जो थी कुछ अलग थी। और जहां तक प्रसाशन की बात रही प्रसाशन की तरह से हमने पीश्यस भी की कि हम जो गया बेची हुई है उसको हम खरीद कर वापस इस इंसान को दे देते हैं। लेकिन चुकि गया को बेचने के बिचे कारण कुछ अलग था इस वज़से उन्होंने गया को लेने से भी इंकार कर दिया। तो सच्चाई जो है उसके अनुरूप जो मेडिया में, सोशल मेडिया में जो न्यूस वाइरल हो रही है उस अनुरूप नहीं है। थैंक यूसाट